जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस सीरीज में जिसे हम World History को कवर कर रहे हैं। तो ये हमारा सेकंड लेक्चर है। फर्स्ट लेक्चर में हमने सिलेबस का ओवरव्यू देखा था। अब यहाँ पर हम Renaissance की बात करने वाले हैं। मतलब बेसिकली जो जागरूकता है लोगों में वो किस तरीके से आई, अगर हम यूरोप की बात करते हैं। अब देखिए, जागरूकता किस तरीके से आई ये समझने से पहले लोग सोए हुए क्यों थे ये समझना पड़ेगा। मतलब बेसिकली जो जागरूकता है उससे पहले का यूरोपियन वर्ल्ड था किस तरीके का, कौन उस पर शासन करता था, कौन राज करता था, किस तरह का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर था, किस तरीके की इकोनॉमिक लाइफ थी, वो समझना जरूरी है। देन उसके बाद हम यहाँ पर Renaissance किस तरीके से होता है, उसके पीछे के कारण क्या-क्या थे, ये सारी चीज़ों को समझ पाएंगे। और फिर एक एक करके, जैसे अमेरिकन रिवोल्यूशन हो गया, देन फ्रेंच रिवोल्यूशन हो गया, तो इस तरीके से जो रिवोल्यूशंस है उनको भी बड़े आसानी से हम समझ पाएंगे। तो जैसा कि हमारी टैगलाइन है इस कोर्स की, सीधी बात नो बकवास, तो एग्जाम के लिए जो रिलेवेंट है, जो इंपॉर्टेंट है, टू दी पॉइंट हम यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जब हम बात करते हैं वर्ल्ड की बिफोर एटीन सेंचुरी, तो एटीन सेंचुरी के पहले का अगर हम काल देखते हैं तो हम तीन भागों में इसको डिवाइड करते हैं। एक है एंशिएंट यूरोप, दूसरा है मेडिवल यूरोप, तीसरा है मॉडर्न यूरोप। जैसे कि हम हिस्ट्री को भी तीन भागों में डिवाइड करते हैं, है ना। Ancient History को हम डिवाइड करते हैं, Ancient History पहला हमारा पार्ट आता है उसके डिवीजन का, देन आता है मेडिवल हिस्ट्री, देन आता है Modern History. Ancient History में हम इंडस वैली से लेकर तो पूरा मतलब <clears throat> जितना भी गुप्ता पीरियड, ये सब संगम एज, वो सारी चीज़ें हम कवर करते हैं। मेडिवल एज में जो फिर जो इस्लामिक रूल आता है उसको हम कवर करते हैं। एंड देन मॉडर्न काल में जो ब्रिटिशर्स, मतलब बेसिकली जो यूरोपियन पावर इंडिया में आई थी, तो उनको हम यहाँ पर कवर करते हैं। यहाँ पर एंशिएंट यूरोप की अगर हम बात करें तो एंशिएंट यूरोप में हमें Greek civilization and Roman civilization जो है, ये दो सिविलाइजेशंस यहाँ पर देखने को मिलती है। अब देखिए, दोनों सिविलाइजेशंस के ज़्यादा डीप में घुसने की जरूरत नहीं है और ज़्यादा डीप में पीएचडी करने की जरूरत नहीं है। जितना यहाँ पर उसके बारे में जानने के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है उतना मैंने यहाँ पर टू दी पॉइंट दिया हुआ है बुलेट पॉइंट के साथ, इतना आप समझ, समझ लीजिए बस, बाकी फालतू में, अ, पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर ग्रीक जो है उन्होंने एगियन सी जो है वो पूरा एरिया जो है अपने गिरफ्त में लिया था। यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला एगियन सी है, है ना। आज के टाइम पर अगर हम देखते हैं तो ये एगियन सी, और यहाँ पर ये जो इलाका आपको नजर आ रहा है ये मतलब यहाँ पर आप देखोगे तो मेडिटेरियन सी देखने को मिलता है। आपको लगेगा भाई ये कौन सा है, सी ऑफ मरमरा, है ना। Geography, मैप बेस्ड एक्सरसाइजेस है ना, उसमें सी ऑफ मरमरा स्टेट कौन सा है, तो अब ये वाला स्टेट कौन सा है ये आपको समझ में आ गया होगा। तो बेसिकली यहाँ पर ये जो एगियन सी के आसपास का इलाका है वो बेसिकली ग्रीक जो है उन्होंने यहाँ पर इनहेबिटेट किया था, ठीक है, during the end of third millennium BCE. अब यहाँ पर एडी बीसी है ना, ये क्या है ये आपको पता है, बिफोर क्राइस्ट यहाँ पर बोला जाता था, है ना। एंड यहाँ पर एनोडोमिनी जो है वो बोला जाता था, एनोडोमिनी। लेकिन क्या हुआ यहाँ पर बिफोर क्राइस्ट, ये जो टाइमलाइन है कि भाई यहाँ पर जो जीसस क्राइस्ट है उनका जन्म हुआ, तो बिफोर क्राइस्ट एनो डोमिनी, इस तरीके से यहाँ पर दो भागों में पूरे टाइमलाइन को डिवाइड किया गया था। लेकिन यहाँ पर जो टाइमलाइन निकालने वाले व्यक्ति है वो क्रिश्चियन थे, तो यहाँ पर उन्होंने बिफोर क्राइस्ट एनो डोमिनी इस तरीके से निकाला। लेकिन बाद में लोगों ने जो है इस पर क्वेश्चनिंग करना शुरू कर दिया कि भाई यहाँ पर बिफोर क्राइस्ट थी क्यों, तो यहाँ पर इसलिए आपको अब यहाँ पर सी दिखाई देता है। सी मतलब हो जाता है कॉमन एरा, ठीक है, सी मतलब कॉमन एरा, तो यहाँ पर बी सी मतलब बिफोर कॉमन एरा। एक्चुअल में टाइमलाइन वही है, लेकिन बस इसको नॉमेनक्लेचर जो है वो अलग किया गया, तो ये इसमें फालतू झमेले में पड़ने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर before common era, due course of time यहाँ पर सिटी स्टेट जो है इमर्ज होकर आए थे, स्पार्टा, एथेंस, मैग्नेडोनिया, देन उसके बाद कोरिंथ, ये सारे जो सिटीज है ये सारे यहाँ पर उभर कर आए, ठीक है। मतलब बेसिकली क्या है, जो एक अर्बनाइजेशन है वो यहाँ पर देखने को मिल रहा था। क्यों देखने को मिल रहा था? अर्बनाइजेशन होता क्यों है? ट्रेड की वजह से। जब ट्रेड होता है, जब व्यापार होता है, जब कॉमर्स होता है, है ना, तो उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से ज़्यादा यहाँ पर चीज़ें जो है वो बनकर उभर कर आती है। देन ग्रीक जो है यहाँ पर मेजर कॉन्ट्रीब्यूशन उन्होंने कहाँ कहाँ पर दिया था, तो उन्होंने लिटरेचर में, फिलोसॉफी में, साइंस में, आर्ट, आर्किटेक्चर में, इन सभी चीज़ों में काफ़ी यहाँ पर बुलंदियाँ हासिल की थी, ठीक है। तो यहाँ पर लिटरेचर आप समझ लीजिए, अलग अलग तरीके की जो लिटरेचर है काफ़ी अच्छे तरीके से वहाँ पर वो उस पर रिसर्च किया करते थे। फिलोसॉफी में भी काफ़ी, मतलब आप देखोगे तो काफ़ी फिलोसॉफर जो है, ग्रीक फिलोसॉफर्स आपको देखने को मिलेंगे, काफ़ी सारे हैं। मतलब आप अगर एथिक्स पढ़ोगे, आप अगर political science and international relation ये अगर आपका ऑप्शनल होगा तो उसमें और काफ़ी मतलब जितनी फिलोसॉफी ये सब है उसमें आप मोस्ट ऑफ द फिलोसॉफर्स देखोगे तो ग्रीक फिलोसॉफर जो है वो आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली ये आ, किया जाता था। ग्रीक स्कॉलर्स काफ़ी सारे, मतलब जैसे सोक्रेटिस है, एरिस्टोटल है, प्लूटो है, प्लेटो, ठीक है। तो ये आ, सारे जो लोग हैं वो हमें यहाँ पर देखने को मिले। एंड देन उसके बाद ग्रीक सिटी स्टेट डिक्लाइन हुई फिफ्थ सेंचुरी सी में, कॉमन एरा जैसे मैंने आपको कहा। मेनली क्यों, पर्शियन एम्पायर जो है उनके साथ यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट जो है वो शुरू हो गया था। तो कॉन्फ्लिक्ट अक्सर शुरू होते हैं, कॉन्फ्लिक्ट की वजह से एक सिविलाइजेशन गिरना शुरू हो जाती है, है ना, एक सिविलाइजेशन बढ़ना शुरू हो जाती है, या फिर डिसइंटीग्रेशन हो जाता है, या फिर मर्जर हो जाता है। इस तरह की चीज़ें जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। तो ये हो गया ग्रीक सिविलाइजेशन। देन उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पर रोमन सिविलाइजेशन की, तो रोमन सिविलाइजेशन जो है इटली के अराउंड, इटली के अराउंड जो है यहाँ पर हमें मोस्टली रोमन सिविलाइजेशन जो है वो देखने को मिलता है। अर्ली रोमन्स जो है यहाँ पर अल्फ़ाबेट्स, रिलीजियस बिलीफ, आर्ट, ये सब जो है काफ़ी सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पर अप्रोप्रिएट की। देन उसके बाद यहाँ पर जो ग्रीक है, है ना, climax after decline of Greeks, जो ग्रीक्स है, क्योंकि ग्रीक्स कहाँ पर थे, एगियन सी जो है उसके आसपास थे, है ना। तो यहाँ पर एगियन सी के आसपास जब थे तो भाई यहाँ पर क्या है, जैसे ही इनका कम होगा, ग्रीक्स का कम होगा, वैसे ही यहाँ पर रोमन जो है वो अपने क्लाइमैक्स पर पहुंचेंगे, वो यहाँ पर बढ़ोतरी करेंगे, वो बढ़ना शुरू करेंगे, है ना।
तो यहाँ पर रोमन जो है ग्रीक्स के कम होने के बाद यहाँ पर रोमन्स का विस्तार होना शुरू होता है। अब रोमन जो है उन्होंने क्या कंट्रीब्यूट किया या नहीं किया? जैसे ग्रीक्स ने कंट्रीब्यूट किया था, लिटरेचर में किया था, रिलीजन, फिलोसॉफी, ये सारी चीज़ों में किया था। यहाँ पर भी आर्किटेक्चर में, लिटरेचर में, साइंस में, आर्ट में यहाँ पर काफ़ी सारी जो रोमन्स है उन्होंने यहाँ पर कंट्रीब्यूट किया, लैंग्वेज में, ठीक है। काफ़ी सारे आर्किटेक्चरल मार्वल जो है उन्होंने यहाँ पर कोलोजियम जो हमें देखने को मिलता है, है ना। तो ये काफ़ी सारे जो मेन आर्किटेक्चर है वो यहाँ पर फॉर्म होते हुए हमें देखने को मिले। रोमन कैलेंडर जो है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है, है ना, आज भी वर्ल्ड वाइड जो है हमें देखने को मिलता है। देन उसके बाद वो एक एम्पायर में इमर्ज हुआ। लग्जरी जो है रोम की वो यहाँ पर एक्सप्लॉयटेशन जो है स्लेव्स, स्लेव्स आगे आपको देखने को मिलेगा। क्यों भाई साहब यहाँ पर मतलब स्लेव समझ लीजिए, अमेरिका में जो गृह युद्ध है, जो सिविल वॉर है, उसका एक बहुत बड़ा कारण जो है वो स्लेव देखने को मिला था। स्लेव आप सभी को पता है, बंधक, बंदा, बंधु मजदूरी जो की जाती है, तो यहाँ पर स्लेव जो है फ्लडेड हो गए थे रोमन सोसाइटी से, मेनली जो पुनिक वॉर है उसके बाद। देन उसके बाद यहाँ पर डिक्लाइन जो है वो हमें क्यों देखने को मिला? क्योंकि यहाँ पर सस्टेन नहीं कर पाता था, मैनेज नहीं हो पाता था, है ना। क्रिश्चियनिटी जो है, राइज ऑफ क्रिश्चियनिटी यहाँ पर वीक हो गई क्योंकि इक्वालिटी जो है यहाँ पर डेवलप हो गई थी, है ना। तो मतलब बेसिकली क्या था यहाँ पर कि लोग जो है वो यहाँ पर चिढ़ना शुरू कर देते हैं। जैसे हमने देखा है हमारे यहाँ पर बुद्धिज्म, जैसे मैं थोड़ा कनेक्शन देते रहता हूँ हमारे साथ से, जिससे क्या है आपको एक समझ में आ जाए कि हाँ भाई वहाँ पर भी ऐसे, मतलब हर जगह ह्यूमंस तो सेम है ना यार, हर जगह फीलिंग्स तो सेम है, हर जगह सोच विचार जो है वो भी सेम है, थोड़ा बहुत कल्चरल इम्पैक्ट पड़ता है लेकिन स्टिल यहाँ पर चीज़ें जो है हमें सेम दिखाई देती है, जो इम्पैक्ट्स होते हैं बड़े बड़े इम्पैक्ट्स। जैसे हमारे यहाँ पर बुद्धिज्म, जैनिज्म ये क्यों आया? क्योंकि जो हिंदुइज्म है उसमें वर्ण सिस्टम देखने को मिली थी, वर्ण सिस्टम काफ़ी रिजिड हो गई थी, रिजिड होने की वजह से लोगों को अब चुभने लग गई थी, लोग जो है उसे छुटकारा पाना चाहते थे। बुद्धिज्म, जैनिज्म जो है उसमें जो भी यहाँ पर ब्राह्मण जो रिचुअल्स कराते थे उसमें कम थे, है ना। तो ये सारी चीज़ों की वजह से क्या हुआ, लोग जो है वहाँ पर स्विच हो गए। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी क्या हुआ कि यहाँ पर क्रिश्चियनिटी जो है यहाँ पर वीक हो गई क्योंकि एम्पायर जो है इक्वालिटी के बलबूते पे। यहाँ पर क्या हुआ, जैसे क्रिश्चियनिटी था अपर लोअर इस तरीके का यहाँ पर बन गया था। हम जब आ, हम जब आगे जाएंगे, जब फ्रेंच रिवोल्यूशन देखेंगे, उसमें आपको और अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो ये फाइनल ब्लो जो है यहाँ पर जो इन्वेडर्स है उसके थ्रू पड़ा। जो इन्वेडर्स आते हैं फिर वो तो भाई नस्तनाबूद कर देते हैं, ठीक है। तो रोमन सिविलाइजेशन बेसिकली अगर आप देखोगे तो ये धीरे धीरे इसका डिक्लाइन जो है वो हमें देखने को मिला। अब इसमें जो वेस्टर्न पार्ट है फर्दर डिसइंटीग्रेट हुआ 476 सी में। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जर्मन जो है, जर्मन बारबेरियंस, उनका इन्वेजन हुआ। देन यहाँ पर ईस्टर्न पार्ट जो है यहाँ पर टर्क्स के पास जाने तक ये इनके पास रहा, रोमन्स के पास, लेकिन फिर 1453 में यहाँ पर टर्क्स के पास चला गया और रोमन एम्पायर जो है पूरी तरीके से यहाँ पर नेस्तनाबूद खत्म जो है वो हो गया, ठीक है। ये था रोमन सिविलाइजेशन।
अब यहाँ पर जो एंशिएंट यूरोप है वो हमने यहाँ पर देखा। अब हम यहाँ पर बात करते हैं मेडिवल यूरोप की। तो मेडिवल यूरोप की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो इटालियन Renaissance है, Renaissance है, मतलब Renaissance मतलब समझ लीजिए आप एक मतलब जागरूकता, समझ में आना, लोगों को पता चलना कि यार ये सारी चीज़ें हो रही है, अरे बाप रे दुनिया में जो है लोग यहाँ पर इक्वालिटी की बात कर रहे हैं, हम अभी भी यहाँ पर गुलाम बनकर बैठे हुए हैं, लोग वहाँ पर इंडिपेंडेंस की बात कर रहे हैं, हम अभी भी यहाँ पर कॉलोनिज्म में बैठे हुए हैं, लोग वहाँ पर जो फेमिनिज्म है उसकी बात कर रहे हैं, हम आज भी महिलाओं को घर में बिठा कर रख रहे हैं। ये सारी जो है ये सारी चीज़ें होती है Renaissance, मतलब यहाँ पर कुछ आ रहा है, मतलब यार उठाव आ रहा है, चेंज आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर इटालियन जो है उनका Renaissance यहाँ पर देखने को मिलता है, वो है मेडिवल यूरोप की कहानी। अब मेडिवल यूरोप अगर आप देखोगे तो डार्क एज जो है वो भी कहा जाता है। अब डार्क एज क्यों? देखिए क्या है कि जो एंशिएंट यूरोप हमने देखा था, एंशिएंट यूरोप में ग्रीक एंड रोमन एम्पायर हमने देखा, दोनों में जो डेवलपमेंट है वो काफ़ी हुई। मतलब हम आर्ट में बोल सकते हैं, हम रिलीजन में बोल सकते हैं, हम लिटरेचर में बोल सकते हैं, हम फिलोसॉफी में बोल सकते हैं, काफ़ी सारी डेवलपमेंट हुई। लेकिन अगर हम मिडिवल यूरोप की बात करते हैं तो उसमें जो डिग्रेडेशन है ये सारी चीज़ों का वो हमें देखने को मिला। डिग्रेडेशन मतलब यहाँ पर आप देखोगे तो जो क्वालिटी है लिटरेचर में वो यहाँ पर खस्ता होती गई, जो कल्चर है, जो एडवांसमेंट है वो यहाँ पर कम होता गया, है ना। तो इसीलिए यहाँ पर एक इटालियन स्कॉलर थे फ्रांसिस्को, उन्होंने इसको डार्क एज कहा है। अब डार्क एज मतलब ऐसा नहीं अंधेरा, यहाँ पर कभी सूर्य जो है वो उगा नहीं, ये नहीं। डार्क एज मतलब है कि यहाँ पर कोई भी बेहतर चीजें हुई नहीं, जैसे एंशिएंट यूरोप में हो रही थी तो यहाँ पर मेडिवल यूरोप में कोई भी बेहतर चीज जो है वो हमें देखने को नहीं मिली, इसीलिए इसे डार्क एज जो है वो कहा जाता था। तो अब यहाँ पर मेंस पर्सपेक्टिव से अगर आप देखोगे तो पीरियड जो है ये आपको लिखने के लिए, क्योंकि अब डार्क एज क्या है ये मैंने आपको एकदम आसान शब्दों में बता दिया, लेकिन कॉन्सेप्ट समझना इंपॉर्टेंट है क्या नहीं, यहाँ पर आपको लिखना भी पड़ेगा। तो मेंस के लिए क्या लिखोगे भाई, क्यों बोला जाता है मेडिवल यूरोप जो उसको डार्क एज क्यों कहा जाता है, तो आपके पास पॉइंट्स रहने चाहिए, बुलेट पॉइंट्स लिख दो, छाप दो, बस खत्म। पीरियड जो है उसको डिस्क्राइब किया जाता है डार्क रिलेटिव टर्म में। रिलेटिव टर्म क्यों? क्योंकि भाई पहले का जो टाइम था, जो एंशिएंट यूरोप था, उसमें जो चीजें हुई थी, उसमें जो बढ़ोतरी हुई थी वो यहाँ पर कम होती गई। मतलब यहाँ पर जो पीरियड है comparatively more advancement in human life, science, polity, philosophy, art and architecture, इसमें काफी बेहतर था अगर हम एंशिएंट यूरोप की बात करते हैं। मिडिल यूरोप में ये नहीं था। अब क्या हुआ यहाँ पर जो राइज है फ्यूडलिज्म का वो यहाँ पर देखा जा सकता है मेजर फैक्टर जो रिस्पॉन्सिबल था decline in various sphere. Feudalism, feudalism मतलब क्या है, वही जो बंटवारा होता गया भाई, जो जो सोसाइटी है उसमें जो यहाँ पर बंटवारा होता गया, जिस तरीके से हमारे यहाँ पर वर्ण सिस्टम हमें देखने को मिल रही थी जब वो रिजिड होती गई, जो उसने कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट किए थे वही यहाँ पर फ्यूडलिज्म देखने को मिलता है। आगे मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा फ्यूडलिज्म मतलब क्या, लेकिन यहाँ पर फ्यूडलिज्म जो है वो यहाँ पर मेजर फैक्टर था जो वेरियस स्फीयर में डिक्लाइन जो हमें यहाँ पर देखने को मिला।
सोशल स्टैग्नेशन हुआ, रिलीजियस सुपरस्टिशंस यहाँ पर होने लगे, साइंटिफिक एडवांसमेंट जो है वो यहाँ पर नहीं हुई थी। जो चर्चेस है, मतलब बेसिकली ग्रीक्स एंड रोमन्स ने यहाँ पर जो साइंस में एडवांसमेंट की थी वो यहाँ पर जो चर्चेस थे, है ना, मतलब रिलीजन यहाँ पर बीच में आ रहा था, जो चर्चेस है वो यहाँ पर इसको नकार रहे थे कि नहीं भाई ये नहीं होना चाहिए, है ना। देन मॉडर्न स्कॉलर जो है वो यहाँ पर टर्म देते हैं डार्क एज, ठीक है, नेचुरल वे, जिससे कि एक आर्टिस्टिक कल्चरल आउटपुट जो यहाँ पर डिक्लाइन होता गया, खस्ता होता गया, उसको ये सही तरीके से यहाँ पर बता सके। अब यहाँ पर आपके मन में जो सवाल आ रहा है उसको हम यहाँ पर एलिमिनेट करते हैं, मतलब कौन सा, फ्यूडलिज्म। फ्यूडलिज्म मतलब क्या? तो जैसा कि मैंने आपको कहा था कि हमारे यहाँ पर हमें वर्ण सिस्टम देखने को मिलती थी, उसमें शूद्र मतलब सबसे नीचे देखने को मिलते थे, then वैश्य, then क्षत्रिय, then ब्राह्मण्स। ब्राह्मण्स मतलब यहाँ पर जो समझ लीजिए जो ब्राह्मण है, मतलब जिनको वेद का नॉलेज है, जिनको, जिनको जो नॉलेजेबल इंसान है। क्षत्रिय मतलब जो लड़ा, लड़ाई करेंगे, जो प्रिवेंट करेंगे, बचाएंगे। वैश्य मतलब जो ट्रेडर्स थे, शूद्र मतलब जो बाकी का बचा हुआ काम करते थे वो सब यहाँ पर शूद्र में आते थे। पहले हमारे यहाँ पर क्या था कि जो क्षत्रिय है वो ज्ञान प्राप्त करके यहाँ पर ब्राह्मण बन सकता था, जो ब्राह्मण है वो यहाँ पर अपने, अ, व्यापार अगर उसको करना है तो वैश्य बन सकता था, एंड वाइस वर्सा, कोई भी कुछ भी बन सकता था अपने काम के हिसाब से। मतलब बेसिकली यहाँ पर जो वर्ण दिया गया था वो काम के हिसाब से दिया गया था। लेकिन अब यहाँ पर क्या हुआ कि फिर उसके बाद अब यहाँ पर ये हेरिडिटरी बनता गया, मतलब ब्राह्मण का बच्चा जो है वो ब्राह्मण ही रहेगा, अनले वो कुछ भी करे, इररिस्पेक्टिव ऑफ, uh, हिज वर्क, कुछ भी करे। तो यही प्रॉब्लम, यही फ्यूडलिज्म जो है ये हमें यहाँ पर यूरोप में देखने को मिलती है। कैसे? फ्यूडल पिरामिड यहाँ पर आता है, सबसे नीचे हमें पीजेंट जो है वो देखने को मिलते हैं, उसके ऊपर हमें नाइट्स जो है वो देखने को मिलते हैं, उसके ऊपर हमें नोबल्स देखने को मिलते हैं और उसके ऊपर हमें किंग देखने को मिलते हैं। मतलब यहाँ पर जो पेजेंट्स है वो पूरी मेहनत करेंगे, कष्टों कष्टी करेंगे, सब कुछ करेंगे, अपना खून पसीना दे देंगे और खाना जो है वो किन को देंगे, नाइट्स को देंगे, जो यहाँ पर प्रिवेंट करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं? प्रोटेक्शन देने वाले हैं, मिलिट्री सर्विस देने वाले हैं। किन को देने वाले हैं? नोबेल्स को देने वाले हैं। और यहाँ पर नोबेल्स जो है वो क्या करेंगे, वो यहाँ पर मनी एंड नाइट्स, यहाँ पर राजा जो है उसका संरक्षण करेंगे। मतलब बेसिकली समझ लो कि ये जो है ये है प्रेसिडेंट, ये जो है ये है प्राइम मिनिस्टर, ये जो है ये है आर्मी, एंड देन ये है बाकी की प्रजा। इस तरीके से हमें फ्यूडलिज्म जो है वो यहाँ पर देखने को मिलता था। मतलब बेसिकली एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर जो है कुछ इस तरीके का यहाँ पर बन गया था। अब आप सोचिए जो पीजेंट्स है, ठीक है, जो पीजेंट्स है, कभी अब जैसे यहाँ पर हमें कई सारे रिवोल्ट देखने को मिलते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर जो पीजेंट्स है, क्योंकि सबसे ज्यादा पॉपुलेशन किन की थी, पीजेंट्स की थी। यहाँ पर राजा तो एक है भाई, नोबल्स कितने रहेंगे, बहुत कम रहेंगे, है ना। तो ये क्या करते थे, यहाँ पर जमीन जो है वो प्रोवाइड करता था राजा इन लोगों को। तो बेसिकली क्या है कि यहाँ पर पीजेंट जो उनको गुस्सा तो आएगा ना, कभी ना कभी तो गुस्सा आएगा, कभी ना कभी तो उनकी सटकेगी, बोलेंगे तो आता माझी सटकली, जास्त झाला भाऊ तुमचा आता। तो ये तो कभी ना कभी होगा। और यही चीज हमें यहाँ पर देखने को मिली और यही था फ्यूडलिज्म। तो फ्यूडलिज्म एक बहुत बड़ा कारण था यहाँ पर जो सोशल डिसऑर्डर है वो यहाँ पर हो रहा था, जिसकी वजह से जो इन्वे जो इन्वेंशन है वो यहाँ पर हमें देखने को नहीं मिल रहे थे। तो ये फ्यूडलिज्म जो है बेसिकली हमें देखने को मिलता है। अब यहाँ पर फ्यूडलिज्म की थियरी जो है, मतलब जो हमने यहाँ पर देखा हुआ है वही सारी फ्यूडलिज्म की थियरी यहाँ पर मैंने बताई हुई है। तो ये आप नॉर्मली भी खुद से भी पढ़ सकते हो। मैंने जैसे कहा है कि भाई एकदम यूज़र फ्रेंडली है। यहाँ पर जो मैंने पीपीटीज बनाई हुई है जिससे कि आप एकदम आसान शब्दों में अच्छे तरीके से पाँच मिनट में पूरा पूरा रिवीजन जो है वो कर सकते हो। तो फ्यूडलिज्म बेसिकली एक एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर था, है ना, मिडिवल यूरोप का। और यहाँ पर बेसिकली क्या था, फ्यूडलिज्म हायरार्की जो है, जिसमें किंग जो है वो अपर मोस्ट लेवल पर रहेगा, है ना। ये किंग जो है वो यहाँ पर जागीर प्रोवाइड करेगा लॉर्ड्स को, जो उसको मिलिट्री सर्विस जो है वो प्रोवाइड करेंगे, है ना, तो मतलब बचाव करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हमें फ्यूडलिज्म में बेसिकली देखने को मिलती थी। तो ये पूरा फ्यूडलिज्म की थियरी है। अब यहाँ पर आप देखोगे पीजेंट्स का तो मेन एग्रीकल्चर जो है वो उनका मेन ऑक्यूपेशन था, है ना। अब उसके बलबूते पर कितना करेंगे भाई, टैक्स से टैक्स लगा रहे हो, पैसा पैसा फूड कब तक देंगे, कब तक दुगना तिगना चौगुना लगान जो है वो पे करते रहेंगे। तो इसीलिए यहाँ पर कभी ना कभी उठाव तो होना ही था, और यही उठाव हमें आगे के रिवोल्यूशंस में देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर चर्च इविल भी आता है। चर्च इविल मतलब क्या भाई, चर्च जो है वो अपना काला यहाँ पर जो कारनामे है वो यहाँ पर कर रहे थे। किस तरीके से, ये हर जगह हुआ है, हर जगह आप देखो, आप रिलेट करके देखो, भले ही इतने दूर ये चीज़ें हो रही हो, लेकिन स्टिल हमें यहाँ पर काफ़ी रिलेवेंट लगता है कि हाँ यार सब जगह सेम चीज़ें चल रही थी। मिडिल एज में अगर आप देखोगे तो चर्च इविल जो है यहाँ पर हो रहा था, money for church post, money for every ritual. यहाँ पर हर जो भी आपको रिचुअल करना है भाई, आपने कोई अगर गुनाह कर लिया तो अब आपको चर्च के पास आना है, आपको कन्फेस करना है। कन्फेस ऐसे नहीं होगा कि भाई बस कन्फेस कर लिया है कि मैंने ये ये गुनाह जो है वो किया है और मुझे माफ़ी चाहिए, नहीं, आपको बड़े बड़े रिचुअल्स करने पड़ेंगे जिसमें आपको काफ़ी सारा पैसा जो है वो भी खर्च करना पड़ेगा। तो अब यहाँ पर जैसे मनी फॉर रिमूविंग सिंस, जैसे कि चर्च जो है उन्होंने लेटर्स ऑफ इंडल्जेंस जो है वो यहाँ पर बेचना शुरू कर दिए थे, ठीक है। तो यहाँ पर चर्चेज जो है बहुत बड़ी बड़ी प्रॉपर्टी जो है वो ओन किया करते थे। तो मतलब बेसिकली चर्च इविल मतलब क्या है कि काला जादू नहीं है, चर्च इविल मतलब है कि यहाँ पर चर्च के नाम पर, मतलब यहाँ पर रिलीजन के नाम पर बहुत सारा एटना, प्रॉपर्टी, पैसा, लोगों को परेशान करना, लोगों को डराना, ये सारी चीजें जो है हमें यहाँ पर देखने को मिल रही थी। एंड देन उसके बाद यहाँ पर चर्च जो है ओनली इंस्टीट्यूशन था एजुकेशन का, ठीक है, मेडिवल टाइम में। देन उसके बाद यहाँ पर कब तक चलेगा, है ना, लोग जो है वो त्रासेंगे, लोग बाकी जगहों भी देख रहे थे तो यहाँ पर त्रास जाएंगे। यहाँ पर किसी चीज़ को बढ़ावा नहीं दिया जा रहा था कि भाई अगर इनको साइंस के बारे में पता चल गया तो हम पे उंगलियां उठाना शुरू कर देंगे, सुपरस्टिशन ये बोलना शुरू कर देंगे, किसी चीज़ के बारे में कुछ नहीं। तुमको बस यहाँ पर कंपलसरीली जो रिचुअल्स है वो करने पड़ेंगे, रूल्स है वो मैंडेटरीली तुमको फॉलो करने पड़ेंगे, हम जैसा बोल रहे हैं वैसा तुमको करना पड़ेगा, बाकी जो करना है वो करो। तो ये चीज़ जो है हमें यहाँ पर देखने को मिल रही थी।
देन उसके बाद हम आते हैं यहाँ पर dawn of eighteen century, eighteen century का उगम। अब यहाँ पर क्या हुआ, एटीन सेंचुरी का उगम किस तरीके से हुआ? तो ये बेसिकली ऐसा था कि आ, आप हमारा आ, आप हमें वहाँ ढूंढ रहे हो और मैं तुम्हारा इंतज़ार यहाँ कर रहा था। तो इस तरीके से एटीन सेंचुरी जो उसने यहाँ पर शुरुआत की थी। फ्यूडलिज्म जो इंग्लैंड में वो ख़त्म हो गया था, धीरे धीरे फिर बाकी जगह जो है वहाँ पर भी कम होने लग गया, ख़त्म होने लग गया। नंबर ऑफ टाउन, सिटीज़, लोग क्योंकि Renaissance, लोग जागरूक हो रहे थे, लोगों को चीज़ें पता चल रही थी, लोगों को चीज़ें समझ में आ रही थी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, है ना, ये सारी चीज़ों की बातें हो रही थी। ट्रेड में इंक्रीज जो है हमें देखने को मिल रहा था, कल्चरल एक्सचेंज यहाँ पर हो रहा है, तो कल्चरल एक्सचेंज में लोगों को पता चलता था भाई तुम्हारे यहाँ ये सब हो रहा है, हमारे यहाँ क्यों फिर दबाया जा रहा है, ये सारी चीज़ें हो रही थी। ट्रांजिशन हो रहा था money based economy from land based economy. जो ज़मीन यहाँ पर प्रोवाइडिंग, फ्यूडलिज्म में क्या होता था भाई, यहाँ पर ज़मीनें दी जाती थी ना, तो ज़मीनें अब यहाँ पर मनी बेस्ड इकोनॉमी आ रही थी कि भाई हम तुमको ज़मीन के बदले में हम तुमको खाना नहीं देंगे, तुम हमको पैसा दो, फिर हमको ज़मीन लेना है, हमको मोबाइल लेना है, हमको आईफोन लेना है, हमको साइकिल लेना है, हमको कार लेना है, हमको हेलीकॉप्टर लेना है, हम डिसाइड करेंगे, तुम ज़मीन के बदले में खाना मत लो, तो हम तुमको पैसे के बदले में देंगे। तो ये एक चीज़ शिफ्ट हुआ था। जो कैथोलिक चर्चेस है, जो डार्क एज था, वो यहाँ पर बेसिकली ख़त्म होना, चर्च इविल जो है वो यहाँ पर ख़त्म होना शुरू हो गया था। अब यहाँ पर जो एक मेन से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है कि फ्यूडलिज्म जो है सिस्टम खत्म क्यों हुई थी, क्या उसके पीछे कारण थे। सबसे पहले तो ट्रेड ग्रोथ जो है टाउन की वो हो रही थी, लोगों में जागरूकता फैल रही थी, जो मनी इकोनॉमी है, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है, वो यहाँ पर उभर कर आ रही थी। तो अब लोग यहाँ पर सिर्फ ज़मीन जो है, लैंड जो है, उसके लिए आ, काम नहीं करना चाह रहे थे। मिडिल क्लास जो है वो यहाँ पर उभर कर आ रहा था। मिडिल क्लास को अब समझ में आ रहा था कि भाई साहब अब यहाँ पर चीज़ें जो है, मतलब ठीक है, हम यहाँ पर ट्रांजिशन है, पेजेंट्स एंड नोबल्स है ना, पेजेंट्स एंड नोबल्स, तो यहाँ पर पीजेंट जो है उनको दबाया जाता था। तो अब यहाँ पर मिडिल क्लास एक आ गई थी घड़ी कि ये बोल रहा था कि भाई पूरे तरीके से नोबल्स भी नहीं है, पूरे तरीके से पेजेंट भी नहीं है, तो भाई ये अब चलने वाला नहीं है, क्या कर रहे हो तुम, हम काय में आएंगे, हम काय को तुम पैसे देंगे, हम तुम काय, तुमको काय को पैसे देंगे, ये सारी चीज़ें हो रही थी। नए सी रूट्स, लैंड डिस्कवर हो रहे थे, लोगों का कनेक्शन बढ़ रहा था, है ना। देन उसके बाद रिवोल्ट जो है फ्यूडल ऑपरेशन के अगेंस्ट में वो भी हमें देखने को मिल रहा था। लोग जो अब उठाव कर रहे थे, लोग चिढ़ रहे थे फ्यूडलिज्म के अगेंस्ट में। तो ये सारी चीज़ें जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिली, जिसकी वजह से फ्यूडलिज्म जो है उसका खात्मा एंड हुआ। तो नए, नया एरा क्यों शुरू हुआ? Renaissance, लोगों को जागरूकता आई, लोगों को पता चला कि भाई ऐसा सब कुछ हो रहा है, ये सब कुछ हमें करना है, ये सब में आगे बढ़ना है, ये सब में कोई मतलब नहीं है जो हम अभी तक कर रहे थे, आगे बढ़ो, जिंदगी जियो, रिफॉर्म करो। रिफॉर्मेशन यहाँ पर जो है वो देखा जा रहा था।
जो नए सी रूट्स है, लैंड है, उसका यहाँ पर डिस्कवरी हो रही थी, जिसकी वजह से लोगों का कनेक्शन इंक्रीज हो रहा था, लोगों का ट्रेड जो है वो यहाँ पर बढ़ रहा था। देन उसके बाद नेशन स्टेट जो है वो यहाँ पर इमर्ज होकर आ रहे थे। ग्लोबल इकोनॉमी जो है, कमर्शियल रिवोल्यूशन यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा था। भाई वो देखो कितना आगे बढ़ गया है, शर्मा जी का बेटा देखो कितना आगे बढ़ गया है, और तुम यहाँ पर यहीं के यहीं हो, church evil church evil church evil खेल रहे हो। ये सारी चीजें यहाँ पर नहीं जमेगी। तो इसकी वजह से यहाँ पर नया एरा जो है यहाँ पर शुरू होता हुआ हमें देखने को मिला। तो अब मॉडर्न टाइम्स का डेवलपमेंट जो है उसको हम अलग अलग भागों में डिवाइड कर सकते हैं। वो कौन कौन से है? एक तो है भाई पॉलिटिकल। पॉलिटिकल पॉलिटिकल काफ़ी सारे चेंजेस हुए थे, जैसे फ्यूडलिज्म जो है वो ख़त्म हो गया था। देन उसके बाद एक सही स्ट्रक्चर जो है यहाँ पर फॉर्म हो रहा था, जहाँ पर लोग गवर्नेंस की बात कर रहे थे, जहाँ पर लोग इलेक्शंस की बात कर रहे थे, जहाँ पर लोग डेमोक्रेसी की बात कर रहे थे। तो ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पर पॉलिटिकल सिस्टम में बेहतर होती गई। इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखते हैं तो भाई लोग जो है अब यहाँ पर ट्रेड कर रहे थे, लोग अब यहाँ पर पैसा जो है वो समझ में आ रहा था उन लोगों को, पैसा जो है वो कमा रहे थे, जो एम्प्लॉयमेंट है वो यहाँ पर इंक्रीज हो रही थी। देन उसके बाद रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो जो चर्च इविल है वो यहाँ पर ख़त्म हो रहा था। जो लोग हैं वो चर्च के अगेंस्ट में उठाव कर रहे थे कि भाई अगर मेरे गुनाह माफ़ करने हैं तो मुझे इतने रिचुअल्स करने की कोई ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली अगर मैं कन्फेस करूँ अपने पूरे हृदय से, हार्ट से करूँ और आगे जाकर अच्छे कर्म करूँ तो अपने आप जो मैंने बुरे कर्म किए हैं वो नलीफाई हो सकते हैं। सोशल पर्सपेक्टिव से भी लोग जो है अब यहाँ पर मिडिल क्लास हो रहे थे, लोग जो है वो बेहतर तरक्की कर रहे थे। जो डार्क एज चल रहा था जहाँ पर कोई भी डेवलपमेंट नहीं हो पाई सोशल स्ट्रक्चर में, साइंस में, आर्ट में, लिटरेचर में, फिलोसॉफी में, अब यहाँ पर लोग जो है उसमें बढ़ोतरी लाने की कोशिश कर रहे थे, उसमें अब बेहतर करने की कोशिश कर रहे थे। तो ये मॉडर्न टाइम जो है डेवलपमेंट का वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। मतलब बेसिकली कमर्शियल रिवोल्यूशन जो है जहाँ पर अलग-अलग तरीकों से, जैसे हमने Modern History में भी देखा हुआ है, याद कीजिए आप कि यहाँ पर क्या हो रहा था, यहाँ पर जो बेसिकली एम्पायर थे वो पहले ट्रेड किया करते थे, है ना, इंडिया के साथ बोलिए अगर ट्रेड किया करते थे, तो बाद में क्या हुआ, यहाँ पर अरब्स जो है वो यहाँ पर आ गए, अरब्स यहाँ पर आ गए, अरब्स ने यहाँ पर कब्जा कर लिया। अब यहाँ पर क्या हुआ कि अरब्स के थ्रू इनके पास चीज़ें जा रही थी। मतलब समझ लीजिए कि यहाँ से जो है दस रुपये में अगर कोई चीज़ जा रही है तो ये आगे यहाँ पर सौ रुपये में बेचा करते थे। इनको आ गया गुस्सा, इन्होंने बोला कि भाई अब यहाँ पर कमर्शियल रिवोल्यूशन जो है लाने की ज़रूरत है। तो इन्होंने क्या किया, सी रूट जो है वो हमें देखने को मिला। सी रूट के ज़रिए यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से सीधा इंडिया जो है वहाँ पर एंटर किया गया। ये मैं आपको फास्ट क्योंकि Modern History जब हमने शुरू किया था वहाँ पर यही से हमने शुरू किया था, यही चीज़ वहाँ पर हमने देखी थी किस तरीके से मॉडर्न वर्ल्ड जो है उसने यहाँ पर काम किया था। तो ये उसका थियरी पार्ट है कमर्शियल रिवोल्यूशन का, कि जब कॉन्स्टेंटिनोपल डिक्लाइन हुआ है ना, तो डिसरप्ट हो गया था। देन उसके नए लैंड सी रूट की यहाँ पर डिस्कवरी हमें देखने को मिली। जो इंडिया है वहाँ पर 1498 है ना, वास्को द गामा। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है वो चीज़ें बेहतर होती गई।
अब कमर्शियल रिवोल्यूशन जो उसके वजह से इम्पैक्ट क्या हुआ, उसकी वजह से डिस्कवरी जो है नए रूट्स की वो हुई। जो अग्रेरियन सरप्लस है उसकी वजह से नई टेक्नोलॉजीज यहाँ पर डेवलप हुई कि लोग जो है अब यहाँ पर दूसरी जगह भी शिफ्ट हो रहे थे, दूसरे इसमें भी जा रहे थे, अब सिर्फ एग्रीकल्चर नहीं कर रहे थे, भाई एग्रीकल्चर बहुत हो गया, अभी कुछ दूसरी चीज़ें ट्राई करते हैं, मज़े करते हैं। जो कॉन्स्टेंटिनोपल है उसका डिसरप्शन हुआ, ट्रेड जो है यूरोप एशिया के बीच में यहाँ पर डिसरप्ट हुआ, है ना, ये सारी चीज़ें हुई। अब यहाँ पर मर्केंटिलिज्म भी आता है। जो वोएजेस थे, जो यहाँ पर डिस्कवरी कर रहे थे सी रूट्स की, लैंड रूट्स की, वो यहाँ पर बड़े बड़े जो मोनार्क थे, याद कीजिए हेनरी, है ना, याद कीजिए, यह ऑलरेडी हमने कवर किया हुआ है। तो ये क्या था, बड़े बड़े लोग जो है वो भी यहाँ पर इंक्लूड हो रहे थे, वो भी यहाँ पर इन्वॉल्व हो रहे थे कि हाँ यार हम यहाँ पर नए सी रूट्स खोजते हैं, हम तुमको पूरा फंडिंग करेंगे, तुम सी रूट खोजो, मतलब पैसा हमारा, डूबे तो तुम, जान तुम्हारी, तो करने को तैयार हो गया। तो ये मर्केंटिलिज्म यहाँ पर डेवलप हुआ। मतलब मर्केंटिलिज्म बेसिकली अगर आप देखोगे तो इकोनॉमिक प्रोग्राम है जो पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव के साथ गाइडेड था कि यहाँ पर अगर सी रूट बन जाता है तो हम यहाँ पर कमर्शियल एक्टिविटीज कर सकते हैं, हम यहाँ पर ट्रेडिंग कर सकते हैं, हम यहाँ पर घूमने जा सकते हैं, वर्ल्ड टूर पे जाएंगे, है ना। तो ये चीज़ें यहाँ पर होने को मिली। तो मर्केंटिलिज्म बेसिकली ये चीज़ हमें देखने को मिलती है। अब यहाँ पर क्रूसेड्स की अगर हम बात करते हैं, तीन क्रूसेड जो है यहाँ पर फाइट किए गए क्रिश्चियन और इस्लाम पावर के बीच में, ठीक है। यहाँ पर जो भी प्रॉब्लम्स हो रहे थे इसकी वजह से अलग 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 जो एक्सपांशनिस्ट पॉलिसी यहाँ पर जो लेकर उतरे थे, ठीक है, इस्लाम के द्वारा, तो वो यहाँ पर बेसिकली क्या था, जो बाकी के लोग हैं वो यहाँ पर क्रिश्चियंस और इस्लाम के बीच में यहाँ पर काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट जो है हमें देखने को मिले। तीन क्रूसेड्स यहाँ पर बेसिकली देखने को मिले थे, ठीक है। तो यहाँ पर वन जीरो नाइन सिक्स से लेकर वन टू जीरो फोर तक अलग अलग क्रूसेड जो है वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। अब Renaissance जो मैंने आपको बोला भाई Renaissance हुआ क्यों, क्या उसके पीछे कारण था? एक तो क्यूरियोसिटी, लोगों में क्यूरियोसिटी हो रही थी, लोगों को ये हो रहा था यार कुछ तो चेंज हो रहा है, कुछ तो मजा आ रहा है, कुछ तो यहाँ पर जबरदस्त हो रहा है, जो बेहतर है, जो अच्छा है, अच्छी जिंदगी जीना किसी को भी पसंद आता है, है ना, इसलिए हम अलग अलग चीज़ें अडॉप्ट करते रहते हैं। स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी, लोग सोचने में मजबूर हो गए थे, लोग इंक्वायरी कर रहे थे यार वहाँ क्या हो रहा है, यार इंडिया में तो ऐसा हो रहा है, यार वहाँ तो ये हो रहा है, यार वहाँ के लोग ये कर रहे हैं, अच्छा वहाँ के लोग ये कपड़े पहन, ये छोटे छोटे कपड़े पहन रहे हैं, हम अभी तक साड़ियाँ पहन रहे, छोटे छोटे, अरे छोटे छोटे कपड़े पहनेंगे। ह्यूमनिज्म डेवलप हो रहा था, स्पिरिट ऑफ एडवेंचर यहाँ पर हो रहा था, इंडिविजुअलिज्म आ रहा था, सेक्युलरिज्म डेवलप हो रहा था, मतलब जो रिलीजन है अब वो यहाँ पर कम हावी होता जा रहा था, जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस है वो अब कम हावी होते जा रहे थे, जो रैशनलिज्म है, जो लॉजिक है वो यहाँ पर डेवलप हो रहा था। अब लोग यहाँ पर लॉजिकली सोचना शुरू कर रहे थे। अब लोगों को समझ में आ रहा था कि यार ये ये सुपरस्टिशन है, ये कोई मजा नहीं है, ऐसे से नहीं होने वाला। लोग अब रैशनल सोचने लग गए थे, लॉजिकल सोचने लग गए थे। तो ये चेंजेस जो है यहाँ पर हमें देखने को मिली। तो Renaissance का थियरी जो है यहाँ पर आप देख सकते हो कि इन्वेंशन, वेरियस तरीके के इन्वेंशन हमें देखने को मिले Renaissance के दौरान, प्रिंटिंग प्रेस से लेकर सारी चीज़ें जो है यहाँ पर, मतलब बेसिकली जो डार्क एज में हम रुके हुए थे, सीमित थे, अब यहाँ पर वो सारी चीज़ें जो है बेहतर होती गई और उसका विस्तार जो है वो होता हुआ हमें देखने को मिला।
तो Renaissance की थियरी, थियरी बेसिकली मैंने इसलिए दी है ताकि आप उसको पढ़ सको, मतलब लिखने के लिए, आंसर राइटिंग के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर Renaissance अगर आप देखते हो उसका इम्पैक्ट क्या हुआ, एक तो सी रूट्स यहाँ पर डेवलप हो गए, है ना। लोग जो उनकी क्यूरियोसिटी डेवलप हुई तो अपने आप यहाँ पर जो लिटरेचर है वो डेवलप होता गया, जो साइंस में हम पीछे रह रहे थे वो यहाँ पर डेवलप होता गया, जो लॉ है वो यहाँ पर सही तरीके से डेवलप हुआ, पावरफुल यहाँ पर चीजें जो है वो आने लगी, है ना। रिफॉर्मेशन होने लगे, जो यहाँ पर रैशनल लोग हैं रैशनल तरीके से यहाँ पर सोच विचार करने लगे, जो साइंटिफिक डिस्कवरीज है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा बढ़ गई। तो ये सारे Renaissance जो है उसकी वजह से इम्पैक्ट होते हुए हमें देखने को मिले। तो अब यहाँ पर सिक्सटीन सेंचुरी में काफ़ी रिफॉर्म हो रहे थे, है ना। तो रिफॉर्मेशन अगर हम देखते हैं तो वो भी दो हिस्सों में थे, एक थे प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन, एक थे कैथोलिक रिफॉर्मेशन। अब इसमें जो रिफॉर्मेशन है ये मूवमेंट था बेसिकली जो प्रैक्टिसेस अथॉरिटी जो रेडिकल कैथोलिक चर्च चला रही थी उसके अगेंस्ट में, है ना। रिफॉर्मेशन, रिफॉर्म मतलब क्या होता है, बेहतर चीज़ों के लिए होता है, ट्रांसफॉर्म हो रहा है कुछ, जो पहले प्रथा चल रही थी अब वो उससे कुछ अलग हो रहा है, उससे कुछ बेहतर हो रहा है, है ना। तो जहाँ पर जो चर्चेस की वजह से जो चलाया जा रहा था, रेडिकल जो चीज़ें चल रही थी कि ऐसी ही होगी, यही होगा, वही होगा, उसमें ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा था, उसमें रिफॉर्मेशन हो रहा था। तो ये मूवमेंट रिफॉर्मेशन की उसके अगेंस्ट में थी, जिसकी वजह से यहाँ पर प्रोटेस्टेंटिज्म, है ना, उसके अपोज में यहाँ पर डेवलप हुआ। जो प्रोटेस्टर्स है वो यहाँ पर उठाव किए, लीडर्स यहाँ पर डेवलप हुए। लीडर्स डेवलप होने की वजह से क्या हुआ कि यहाँ पर अब लोगों का लीडर जो है बनकर उभरा। पहले ऐसा था कि ये इंसान चर्च वाला है, भगवान ने भेजा हुआ है, बस ये यही है, ये जो बोले टाड़ी हाल है, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो मार्टिन लूथर के अगेंस्ट में अंडर में जो मॉन्क है जो लेटर ऑफ इंडल्जेंस अपोज कर रहे थे, बाकी चर्च इविल अपोज कर रहे थे, प्लस प्रोटेस्टेंट चर्च का सेटअप किया गया जर्मनी में किंग के सपोर्ट के साथ। तो ये राजा के राजा ने भी यहाँ पर सपोर्ट किया था, है ना। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिली थी। जो प्रोटेस्टेंट है चर्च, उन्होंने यहाँ पर लैंग्वेज जो लोगों के द्वारा बोला, पहले ऐसा भाई समझ में नहीं आ रहा है बोल के अरे ओम भट्ट स्वा, ये चीज़ें चेंज हो गई, लोगों को समझ में आने लगा कि हाँ भाई उनके लैंग्वेज में बातें करो। तो ये प्रोटेस्टेंट जो है यहाँ पर डेवलप होना शुरू हो गए थे। क्लियर है। तो अब इसके कॉजेस क्या थे, जैसे रिलीजियस फैक्टर जो हमने देखा हुआ है कि भाई रिलीजियस फैक्टर में जो भी चर्च के प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, पॉलिटिकल फैक्टर में जो है एक हायरार्की बनी हुई थी, जो लोग एक पर्टिकुलर सेक्ट के बने हुए थे, इकोनॉमिक फैक्टर जो लोग की इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो यहाँ पर होनी चाहिए, है ना। तो ये सारी चीज़ें होने लगी। थर्टी ईयर्स ऑफ वॉर हमें देखने को मिलता है सिक्सटीन एटीन से लेकर सिक्सटीन फोर्टी एट के बीच में। तो ये सारा मतलब स्ट्रगल जो है बेसिकली कैथोलिक के और बाकी प्रोटेस्टेंट के बीच में चल रहा था। जो कैथोलिक है वो यहाँ पर अपना बताने की कोशिश कर रहे थे, रिफॉर्म इतने आसानी से नहीं होता है ना, इनके पास डर का हथियार था तो इतने आसानी से थोड़ी होगा। तो इतने लगे, थर्टी ईयर्स लगे पूरे ट्रांसफॉर्म हुए। प्रोटेस्टेंट जो है यहाँ पर आने लगे, उभर कर आने लगे और बढ़ने लगे। जब लोगों को पता चलने लगा कि यहाँ पर यार ये नहीं हो रहा है, ये तो इतना आ, उसका अपोज कर रहा है, फिर भी इसके साथ कुछ बुरा नहीं हो रहा है, अच्छा ही हो रहा है, तो लोग और ज़्यादा जुड़ने लगे। थर्टी ईयर्स वॉर जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है।
ठीक है, तो ये बेसिकली अलग अलग डायनेस्टीज है जिसके ऊपर हुआ। एग्जाम पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो ये कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन स्टिल मैं आपके पास पूरी थियरी जो है वो रहनी चाहिए, इसलिए यहाँ पर थियरी के रूप में मैंने ये सारी चीज़ें दी है। बाकी एग्जाम के लिए इतना ज़्यादा ये जो चीज़ है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एक बार गो थ्रू करना ये आपका काम है। तो यहाँ पर ट्रीटी होती है, एक वेस्टफालिया ट्रीटी होती है 1648 में, जब सब कुछ यहाँ पर हो जाता है, जो थर्टी ईयर्स वॉर है वो जब ख़त्म होता है, तो यहाँ पर जर्मनी है ना, याद कीजिए जर्मन, उनको यहाँ पर ऑटोनॉमी दे दी, फॉरेन पॉलिसी उसको कंडक्ट करने के लिए, वॉर पीस कंक्लूड करना, इक्वालिटी चाहिए यूरोपियन नेशन का वो यहाँ पर आ गया। डिप्लोमेसी जो है यहाँ पर वॉर के आ, इसमें आ गई कि भाई डिप्लोमेसी ज़्यादा अच्छी है rather than going for war. Balance of power जो है मेंटेन करना, ये हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये कुछ चीज़ें जो है यहाँ पर बेहतर तरीके से होती है। देन उसके बाद जो यूरोप है वो अलग ही बन के उभरता है। तो ये तो हो गया पूरा एक ओवरव्यू यूरोपियन पूरे सिस्टम का। अब यहाँ पर नेक्स्ट इसमें, अब ये जो ये था, ये एक आपका इसी दिमाग एक जगह पे लाने के लिए था कि हम पढ़ किस चीज़ का रहे, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा भाई कि पढ़ किस चीज़ का रहे। तो इसीलिए अब ये हम यहाँ पर आ गए पूरा यूरोप के भाग में, ठीक है, यूरोप एंड अमेरिका समझ लीजिए। तो हम नेक्स्ट इसमें हम अमेरिकन रिवोल्यूशन जो है उसको कवर करेंगे, अमेरिकन रिवोल्यूशन, देन उसके बाद अमेरिकन सिविल वॉर, देन उसका फ्रेंच रिवोल्यूशन, इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आ रहा है। तो अगर आपको वीडियोस अच्छे लगते हैं तो आप शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।